हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Geography के टॉप 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आज मैं डिस्कस करूंगी Geography की सीरीज़ का सेट नंबर 8 और सभी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी यूजफुल आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये होने वाले हैं। तो बिना देरी करे शुरू करते हैं आज की वीडियो, जिसका पहला प्रश्न रहेगा, कंगारुओं के देश के नाम से किसे जाना जाता है? तो यहाँ पे आपसे पूछा है लैंड ऑफ कंगारूज या फिर कंट्री ऑफ कंगारूज, तो ये कहते हैं ऑस्ट्रेलिया को। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही होगा, यानी कि कंगारुओं का देश तो ये है ऑस्ट्रेलिया। अब देखिए कंगारू की बात करें तो ये एक मैमल होता है, यानी कि एक स्तनधारी जीव है। और इसके अलावा अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया की राष्ट्रीय पशु की, तो ये भी कंगारू ही होता है। ठीक है, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, स्वर्णिम पैगोडा का देश के नाम से किसे जाना जाता है? तो अगर बात करें गोल्डन पैगोडा तो ये जानते हैं हम किसको, म्यांमार को। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी कि गोल्डन पैगोडा के नाम से जिस देश को जानते हैं वो है आपका म्यांमार, ऑप्शन नंबर ए। और इसको कभी-कभी गोल्डन पैगोडा की जगह गोल्डन लैंड भी अगर बोल दे तो ये भी कोई गलत नहीं होगा। तो गोल्डन लैंड हो या फिर गोल्डन पगोडा, तो दोनों ही किसको बोलते हैं, ये बोलते हैं म्यांमार को। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका, कौन सा देश अर्धरात्रि के सूर्य का देश के उपनाम से जाना जाता है, यानी कि कंट्री ऑफ मिडनाइट सन? तो ये कहते हैं नॉर्वे को। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए जो ये घटना है अर्धरात्रि के सूर्य वाली, तो ये एक प्राकृतिक घटना है, मतलब एक नेचुरल ये फिनोमेना आप कह सकते हो Geography का। तो इसमें क्या होता है कि जब गर्मियों के महीने में जो आर्कटिक सर्कल आपका होता है, ठीक है, उसके ऊपर की तरफ और अंटार्कटिक सर्कल के नीचे की तरफ, इन दोनों में ही क्या होता है, ये घटना देखने के लिए मिलती है। और इसमें क्या होता है कि सूर्य जो है मध्य रात्रि में दिखाई देने लगता है, तो इसीलिए इसको कहते हैं अर्धरात्रि के सूर्य का देश। ठीक है, तो आपको समझ में आया कि आर्कटिक सर्कल से ऊपर वाला एरिया और अंटार्कटिक सर्कल से नीचे वाला एरिया, तो इसमें क्या होता है, रात्रि के समय जो है सूर्य हमें दिखाई देने लगता है, तो इसी कंडीशन को हम कहते हैं अर्धरात्रि का सूर्य। तो ये दिखता है हमें नॉर्वे में, तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल किए जाने वाले देश ये कौन-कौन से हैं? तो देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, तो उसी कॉन्टेक्स्ट में ये क्वेश्चन जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपको इसकी लोकेशन और कौन-कौन से देश इसमें शामिल है ये आपको पता होना चाहिए। तो देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका, तो इसमें शामिल है Djibouti, Eritrea, इथोपिया और सोमालिया। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। मैप में आप लोकेशन देख सकते हो, ये जो चारों कंट्री हैं इनकी जो शेप है वो थोड़ा हॉर्न की तरह, मतलब सींग की तरह ही दिखाई देती है। ये रहा सोमालिया, ये इथोपिया, ये जिबूती एंड ये इरिट्रिया। तो चारों कंट्रीज़ के नाम आपको याद रखने हैं, जिबूती, इरिट्रिया, इथोपिया और सोमालिया। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, किस देश को सफ़ेद हाथियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? तो देखिए सफ़ेद हाथियों की भूमि अगर हम कहें तो ये कहते हैं थाईलैंड को। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि थाईलैंड में जो है बहुत बड़ी मात्रा में हमें सफ़ेद हाथी देखने के लिए मिलते हैं, तो इसीलिए इसको कहा जाता है सफ़ेद हाथियों की भूमि। बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज करते हैं सफ़ेद हाथियों की भूमि और एक है हज़ार हाथियों की भूमि, तो दोनों में डिफरेंस है। अगर आपसे पूछे हज़ार हाथियों की भूमि तब आंसर आपका आ जाएगा लाओस, ठीक है, हज़ार हाथियों की भूमि। लेकिन यहाँ पे आपसे पूछा है सफ़ेद हाथी, तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि थाईलैंड। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, विश्व का सबसे व्यस्त समुद्री रास्ता कौन सा है? तो अगर बात करें सबसे व्यस्त समुद्री रा-, रास्ता, तो ये है आपका उत्तरी अटलांटिक महासागर यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ओशियन। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अ, इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि दो, अ, एक औद्योगिक रूप से विकसित दो मार्ग हैं। अ, यूरोप में आप कह सकते हो पश्चिमी तट का बंदरगाह और उत्तरी अमेरिका में जो पूर्वी तट है, इनको ये आपस में जोड़ते हैं। अ, ऐसे आप समझ सकते हो, जैसे यहाँ पर अमेरिका हुआ और इधर ये आपका यूरोप है और बीच में आपका पूरा यहाँ पे अंटार्क, अ, ये सॉरी अटलांटिक ओशियन है। तो इसका जो यहाँ पर पूर्वी तट होगा और यूरोप का जो पश्चिमी तट होगा तो आपस में कनेक्ट करता है और बहुत ही बिजी ये रूट रहता है, तो इसीलिए कहते हैं विश्व का सबसे व्यस्त समुद्री रास्ता। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है माओरी जनजाति का निवास क्षेत्र क्या है? तो ये ट्राइब है, आपसे पूछा है कि ये कहाँ पर रहती है, तो ये देखने के लिए मिलती है आपको न्यूजीलैंड में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए न्यूजीलैंड की बात आई है तो इसकी कैपिटल याद रखना, यह है वेलिंगटन। और रिसेंटली इसके जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो नियुक्त किए गए थे, नाम आपको याद रखना है, इनका नाम है क्रिस हिपकिंस, ठीक है, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जिसे शॉर्ट में हम एच डी आई भी कहते हैं, ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो सही आंसर होगा इसका यूएनडीपी।
तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा ये इशू यानी कि रिलीज़ किया जाता है डेटा। अगर बात करें यूएनडीपी की तो देखिए इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1965 में, और इसका मुख्यालय की अगर हम बात करें तो ये है न्यूयॉर्क में। अब देखिए ये जो कुछ सूचकांक होते हैं किसी ना किसी क्राइटेरिया को डिसाइड करके या फिर सोच के हम इनको आ, मतलब डाटा रिलीज़ करते हैं। अब यहाँ पे अगर बात करें ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की तो उसमें तीन मानक लिए गए हैं जिसके बिहाफ पे हमने ये डेटा को रिलीज़ किया है। तो पहला मानक है आपका शिक्षा यानी कि एजुकेशन, दूसरा है आपका स्वास्थ्य और आय यानी कि हेल्थ और इनकम, और इसके अलावा जो तीसरा है ये है आपका मानव विकास यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट। तो तीनों ही इंडिकेटर हैं जो डिसाइड करते हैं किसको, मानव विकास सूचकांक को। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। तो ध्यान रहेगा मानव विकास सूचकांक ये इशू करता है कौन, यूएनडीपी। नेक्स्ट है माल्थस के अनुसार जनसंख्या कितने वर्षों में दुगनी हो जाती है? तो देखिए माल्थस के अनुसार अगर हम बात करें तो जो जनसंख्या है वो हर 25 वर्षों के बाद जो है वो दुगनी हो जाती है, ये अकॉर्डिंग टू माल्थस है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि इनका ये मानना था कि जो पॉपुलेशन है ना वो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन यानी कि गुणोत्तर श्रेणी में बढ़ती है, तो इसका मतलब ये 25 वर्षों के बाद जो है वो डबल हो जाएगी। और इनका एक निबंध आप कह सकते हो जिसका नाम है प्रिंसिपल ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है, उसमें इन्होंने बेसिकली जनसंख्या के बारे में अपने जो थॉट्स हैं, जो विचार हैं, उनको रखा था। तो ये भी आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। अगर आपसे पूछे प्रिंसिपल ऑफ पॉपुलेशन तो ये रिलेटेड है माल्थस से, तो ये भी आपको उसमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है न्यूनतम जनसंख्या वाला महाद्वीप ये कौन सा है? तो न्यूनतम जनसंख्या वाला महाद्वीप अगर इसकी बात अगर हम करें तो सबसे कम जनसंख्या ये है ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन नंबर सी। और सबसे कम एरिया अगर इसकी भी हम बात करें तो ये भी किसका है, ऑस्ट्रेलिया का है। तो दोनों पर्सपेक्टिव में छोटा है, वो जनसंख्या ले लो या फिर लैंड एरिया। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। और सबसे बड़े दे अगर हम कॉन्टिनेंट की बात करें यानी कि सबसे बड़ा जो महाद्वीप है जनसंख्या में भी और लैंड में भी, तो वो कौन सा है, तो वो है एशिया। तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, क्योंकि एशिया में ही दुनिया के दो पॉपुलस आपको देश देखने के लिए मिलेंगे, एक इंडिया और दूसरा चाइना, ठीक है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है विश्व जनसंख्या दिवस ये कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस ये मनाते हैं हर साल 11 जुलाई को। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए आजकल एग्जाम में क्या है कि डेट के बजाय आजकल थीम्स पूछने लगे हैं। अगर कोई इंपॉर्टेंट डेज आपका आता है तो साथ साथ आपको उसकी थीम भी याद करके चलनी है। जैसे अगर हम बात करें विश्व जनसंख्या दिवस की तो 2023 में इसकी जो थीम थी वो क्या थी, ये थी अनलीजिंग The power of gender equality, ठीक है। तो ये है इसकी theme, unleashing the power of gender equality. तो ये थीम भी आपको ध्यान रखना है और ये दिन कब मनाया गया है ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, संसार की सबसे महत्वपूर्ण जहाजी नहर कौन सी है? तो ये है स्वेज कैनाल या स्वेज नहर। ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। लोकेशन आप ये देख सकते हैं, ये है आपके स्वेज कैनाल और ये मैनमेड कैनाल है और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये है। इसकी जो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई थी वो हुई थी 1859 में और जो काम कंप्लीट हुआ था वो हुआ था 1869 में। तो ये भी कई बार पूछ लेते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। यानी कि ऑपरेशन में आई थी 1869 में, लेकिन बनने की शुरुआत ये हुई थी 1859 में। और सबसे महत्वपूर्ण जहाजी नहर ये है स्वेज नहर, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है? तो सबसे लंबी स्थलीय सीमा की बात करें तो ये लगती है बांग्लादेश के साथ। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। हालांकि कई बार मैं आपको ये क्वेश्चन बता चुकी हूँ, लेकिन इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको बार बार ये रिवाइज कराती रहती हूँ। तो देखना इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बांग्लादेश। और सबसे छोटी ये लगती है अफगानिस्तान के साथ, कितनी? 106 किलोमीटर। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि बांग्लादेश के साथ हमारा देश कितना किलोमीटर का बॉर्डर जो है वो शेयर करता है। तो जो भी आंसर होगा वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नेक्स्ट है, किस देश ने सर्वप्रथम कागज़ बनाना प्रारंभ किया था? तो देखिए कागज़ बनाने की प्रक्रिया या फिर आप कह सकते हो कागज़ बनाने का आविष्कार एक तरीके से बोल सकते हो, ये शुरुआत हुई थी चाइना में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। चाइना में एक व्यक्ति थे चाय लुंग करके, चाय लुन करके, तो उन्हीं के द्वारा ये जो है प्रारंभ किया गया था। और ये बिफोर क्राइस्ट यानी कि ईसा पूर्व की बात है, अराउंड 202 ईसा पूर्व, ठीक है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। हालांकि बनाने की शुरुआत तो करी थी चाइना ने, लेकिन उसको बहुत बड़े लेवल तक एक्सटेंड ये किया था हमारे देश भारत ने, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, मानसून शब्द की उत्पत्ति ये किस भाषा से हुई है? तो इस शब्द की उत्पत्ति ये हुई है अरेबिक से। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार मैंने इसको एग्जाम में देखा है। तो देखिए इसका सही आंसर होगा अरेबिक। और ये कौन से शब्द से मिलके बना है उसमें, तो वो शब्द है मौसम, तो उसी से बना है मानसून। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। और मानसून होता क्या है, तो सिंपल आप ये कह सकते हो कि पवनों की दिशा का ऋतु के अनुसार परिवर्तन होना ही ये कहलाता है मानसून। तो इतना इसमें आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये स्थित है आपकी घाट प्रभा नदी। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। और ये आपको कहाँ देखने के लिए मिलेगा, तो ये है आपका बेसिकली जो कर्नाटक वाला एरिया है वहाँ पर। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है।
तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, हिमालय का पाद प्रदेश निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? यानी कि जो फुटहिल वाला रीजन है उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो ये जानते हैं हम शिवालिक के नाम से। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए हिमालय की ब्रॉड कैटेगरी की अगर हम बात करें तो तीन रेंजेस होती हैं। तो सबसे पहले इसमें आप कह सकते हो आंतरिक हिमालय, ठीक है, और जिसको हम कहते हैं हिमाद्री भी कहते हैं। दूसरा आपका आता है मध्य हिमालय, ठीक है, उसको हम हिमाचल के नाम से कहते हैं या या फिर निम्न आप कह सकते हो, जिसको हम हिमाचल के नाम से कहते हैं। और उसके बाद आपका बाहरी हिमालय जिसको हम शिवालिक के नाम से जानते हैं। तो सबसे फुटहिल वाला रीजन आपका शिवालिक होता है, यही आपसे पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, कार्डेमम पहाड़ी कहाँ स्थित है? तो कार्डेमम पहाड़ी की बात करें, ये स्थित है केरल में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है गारो, खासी और जयंता पहाड़ियाँ, ये किस राज्य में है? तो देखिए गारो, खासी और जयंतिया ये तीनों कहाँ पर हैं? ये तीनों हैं मेघालय में। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए मेघालय में आपने एक नाम सुना होगा मानस राम, यहाँ पे बहुत ज़्यादा वर्षा देखने के लिए मिलती है, तो उसके पीछे का यही तीनों जो हिल्स हैं वो कहीं ना कहीं जिम्मेदार होती हैं। क्या होता है कि ये तीन आपकी हिल्स हैं, गारो हिल्स, खासी हिल्स और जयंतिया हिल्स। इसके नीचे यहाँ पे एक प्लेटियो होता है, ठीक है, और जब यहाँ से मानसून की विंड आती है तो ये पहले जयंतिया पे टकराती है, फिर ये नीचे टकराएंगी तो ये बाहर नहीं निकल पाती, फिर ऊपर जाएगी, फिर नीचे, फिर ऊपर नीचे, तो यहाँ पर एक फनल शेप क्रिएट कर देती है। तो जो माउंटेन, जो मानसून की एक आप कह सकते हो विंड जाती है ना, वो कभी बाहर नहीं निकल पाती। तो इस वजह से जो सालाना वहाँ पर बारिश आपको देखने के लिए मिलती है, तो ये भी रीज़न है इसका, तो ये याद रख सकते हैं आप। ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरी सबरीमाला मंदिर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट ये मंदिर है पहली बात, और काफ़ी न्यूज़ में ये रहता है, ठीक है। I know all of them must be aware of that. तो सबरीमाला मंदिर कहाँ पर है ये? तो ये है केरल में। अब केरल में तो है, लेकिन किस भगवान को समर्पित है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो भगवान का नाम है अयप्पा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, यानी कि ये भगवान अयप्पा को समर्पित है और कहाँ पर है? केरल में है। काफ़ी कंट्रोवर्शियल है ये, मतलब आ, कुछ जजमेंट्स वगैरह चल रहे हैं, लेकिन न्यूज़ में काफ़ी रहता है, तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो सही आंसर होगा saddle peak, option number A, यानी कि अंडमान और निकोबार में जो सबसे ऊंची चोटी है वो है आपकी सैडल पीक।
नेक्स्ट आपका प्रश्न है, क्षेत्रफल की नज़र से विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा ये कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा डेल्टा तो ये है आपका सुंदरबन डेल्टा, जो कि गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर के द्वारा बनता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि टीटी काका। और ये कहाँ है? तो ये पेरू और बोलीविया की सीमा पर स्थित है, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। पेरू और बोलीविया की सीमा पर स्थित है आपकी टिटिकाका झील। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, विक्टोरिया झील कहाँ पर स्थित है? तो विक्टोरिया झील की बात करें तो ये कहाँ पर है? तो ये आपको देखने के लिए मिलेगी अफ्रीका में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। और जो विक्टोरिया झील है वो नील नदी जो है वहीं से निकलती है, मैंने आपको बताया था विक्टोरिया और लेक ताना, ठीक है। और फाइनली ये मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर में जाकर मिल जाती है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपके यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस देश को हज़ार झीलों की भूमि कहते हैं? तो हज़ार झीलों की भूमि ये कहते हैं फिनलैंड को। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। इसमें तकरीबन एक लाख अड़सठ हज़ार से भी ज़्यादा झीलें आपको देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो इसको कहते हैं हज़ार झीलों की भूमि। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील वान झील जिसको कहते हैं वो किस देश में है? तो सही आंसर इसका हो जाएगा टर्की, ऑप्शन नंबर सी। और इसमें लगभग 333 प्रतिशत का जो है खारा पानी का यहाँ पे परसेंटेज देखने के लिए मिलता है, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, गोकक प्रपात किस जिले में स्थित है, यानी कि गोकक फाल ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो ये है कर्नाटक के बेलगांव में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील ये कौन सी है, यानी कि फ्रेश वाटर लेक? तो ये है आपकी लेक सुपीरियर। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। और देखिए जो सुपीरियर लेक है इसके आ, मैंने आपको कई बार बताया ये पांच ग्रेट लेक का भाग होती है। अब वो पांच ग्रेट लेक कौन सी है ये भी मैंने आपको कई बार बताया है, जैसे कि कौन कौन सी है, तो lake Superior, lake Huron, lake Erie, lake Ontario और लेक मिशिगन। तो ये पांच लेक हैं आपकी जो कि आपका फाइव ग्रेट लेक बनाती है और उसमें से एक लेक है सुपीरियर जो कि मीठे जल की झील है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, मंगल की परिक्रमा करने में कक्षा में जाने वाला प्रथम एशियाई देश का नाम क्या है, यानी कि कौन सी पहली कंट्री थी एशियन जो कि मार्स पर गई थी? तो यह है अपना प्यारा देश भारत। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए हालांकि गए तो और भी कंट्रीज़ थी लेकिन एशिया कंट्री नहीं थी, और अगर बात करें पहले ही अटेम्प्ट में जाने वाली तो ये अपना देश भारत था। तो इनकी एक ऊपर एक मूवी भी बनी हुई है, आप देख सकते हैं मंगल मिशन के नाम से। तो मॉम करके एक मिशन था, ठीक है, तो ये गया था हमारा पहला भारत जो देश था ये गया था मार्स पे, ठीक है। और ये कब गया था? 2013 की ये बात है, 5 नवंबर में ये गया था। और कौन से रॉकेट से गया था? तो P S L V C twenty five, ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, शांत समुद्र और तूफानों का महासागर निम्न में से कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है चंद्रमा पर। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी भी मैंने आपसे पूछा था, तो ये वही है शांत सागर, तो ये आपका चंद्रमा पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। चंद्रमा की अगर अब बात आ ही गई है तो देखिए चंद्रयान थर्ड तो सभी को पता है, न्यूज़ में इतनी बार डिस्कस हो चुका है। चंद्रयान थर्ड कहाँ लॉन्च हुआ, कब लॉन्च हुआ, कहाँ पर इसने लैंडिंग की है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। इन शॉर्ट मैं बता देती हूँ, ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को ये फाइनली लैंड किया था साउथ पोल ऑफ मून पर, और इसकी लॉन्चिंग डेट थी फोर्टीन जुलाई, और इसरो के द्वारा ये लॉन्च किया गया था और भारत का तीसरा चंद्रमा मिशन था। तो ये सब इन्फॉर्मेशन तो रही। इसके अलावा अगर बात करें चंद्रमा पर सबसे पहले कदम किसने रखा, तो ये थे दो व्यक्ति, नील आर्मस्ट्रॉन्ग और दूसरे थे एडविन एल्ड्रिन। और कब गए थे? 1969 की ये बात है। और जो इनका स्पेसक्राफ्ट था वो था अपोलो 11। हालांकि अपोलो 11 पे भी काफ़ी कंट्रोवर्सी है, कुछ लोग कहते मिशन नहीं था, कुछ कह क्लेम करते कि ये था, तो इसमें नहीं जाते हैं। लेकिन जो डिटेल्स अवेलेबल है वो ये ही कहती है कि चंद्रमा पर पहली बार कदम ये रखा था नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने और साथ में एडमंड हिलेरी ने, एडविन एल्ड्रिन ने, सॉरी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, 1969 की ये बात है। तो शांत समुद्र और तूफानों का महासागर, तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह जिस ये निम्न में निम्न में से किसका है या फिर कौन सा है? तो ये है गैनीमेड, और ये किसका है? तो ये है जुपिटर का। जुपिटर हमारे पूरे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है और उसका जो उपग्रह है वो भी सबसे बड़ा है जिसका नाम है गैनीमेड। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, यूरेनस की खोज ये किसने की थी? तो यूरेनस की खोज ये की गई थी हर्शेल के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, विलियम हर्शेल के द्वारा। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, किसने सबसे पहले पृथ्वी की परिधि को मापा था? तो सरकमफ्रेंस ऑफ अर्थ को मापने वाले पहले व्यक्ति तो ये थे एरिटोस्थेनीज, ऑप्शन नंबर डी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए हिकेटियस की बात करें तो फादर ऑफ Geography कहते हैं, हेरोडोटस की बात करें तो फादर ऑफ History कहते हैं, और एरिस्टोटल को कहते हैं फादर ऑफ बायोलॉजी। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है।
नेक्स्ट आपका प्रश्न है, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास और विषुवतीय व्यास में कितना अंतर होता है, फिर कितना उससे कम है? तो देखिए ध्रुवीय व्यास होता है बेसिकली 12,714, विषुवतीय व्यास की बात करें तो ये होता है 12,756। अब इन दोनों के बीच का आपसे अंतर पूछा है तो जब आप इसको माइनस करेंगे तो जो डिफरेंस आएगा वो आएगा 42 किलोमीटर। तो यही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या ये कितनी होती है? तो अगर बात करें पृथ्वी के उपग्रह की यानी कि सैटेलाइट की, तो ये है सिर्फ एक जो है हमारा मून। तो ध्यान रखना सिर्फ एक ही सैटेलाइट है जिसका नाम है मून। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर कब होती है? तो देखिए अगर आपसे पूछे कि अर्थ अपने मैक्सिमम डिस्टेंस पे कब होती है सन से, तो सही आंसर होगा इसका फोर्थ ऑफ जुलाई, यानी कि 4 जुलाई को जो पृथ्वी है वो सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। और जो कंडीशन होती है ये 4 जुलाई को जो सन दूर होता है, पृथ्वी दूर होती है, इसी को कहते हैं अपहेलियन। और पेरीहेलियन कंडीशन तब होती है जब वो नज़दीक होता है। और नज़दीक कौन सी तारीख को होते हैं? तो ये डेट है 3 जनवरी। तो दोनों ही चीज़ आपको ध्यान रखनी है, कैसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया? तो सही आंसर इसका अठारह सौ चौरासी, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा यानी कि इंटरनेशनल डेट लाइन ये कहाँ से होकर गुजरती है? तो ये आपकी गुजरती है 180 डिग्री से होकर ये गुजरती है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा राज्य उत्तरी पूर्वी राज्य के सात बहनों का भाग नहीं है? अब देखिए सेवन सिस्टर्स की बात करें तो ये आपको ध्यान रखना है कौन कौन आता है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और असम। लेकिन जो नहीं आता वो है आपका पश्चिम बंगाल यानी कि वेस्ट बंगाल। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। त्रिपुरा की बात करें तो तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आपका प्रश्न, मन्नार की खाड़ी किसके तट के साथ अवस्थित है? तो मन्नार की खाड़ी ये आपको देखने के लिए मिलेगा तमिलनाडु के समीप। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात ये कौन सा है? तो सबसे ऊंचा जलप्रपात तो ये है एंजल, जो कि वेनेजुएला में है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तटरेखा सर्वाधिक है? तो सर्वाधिक तटरेखा वाला राज्य तो ये है गुजरात, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद आता है आंध्र प्रदेश। और साउथ में अगर बात, अगर स्पेसिफिकली आप पूछते साउथ में सबसे लंबी तटरेखा तो ये आपकी होती आंध्र प्रदेश, लेकिन ओवरऑल की बात करें तो आएगा गुजरात, उसके बाद आंध्र प्रदेश एंड then Tamil Nadu.
नेक्स्ट आपका प्रश्न है, सियाचिन ग्लेशियर क्षेत्र के ऊपर किन के मध्य झगड़ा रहता है या फिर डिस्प्यूट रहता है? तो देखिए जो सियाचिन वाला एरिया है, यहाँ पर अक्सर जो चाइना है वो क्लेम करता है कि ये मेरा एरिया है, तो कह सकते हो डिस्प्यूटेड एरिया है, या आप कह सकते हो डिस्प्यूट में रहता है ये हमेशा भारत और चाइना के बीच में। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। हालांकि वो कंट्रोल में इंडिया के है, लेकिन चाइना उसकी आदत है क्लेम करने की, तो वो हर जगह को क्लेम करता है कि ये मेरा एरिया है, तो ये डिस्प्यूटेड एरिया है, ध्यान रखना। नेक्स्ट है, पटकाई की पहाड़ियाँ भारत को किससे अलग करती है? तो पटकाई की जो पहाड़ियाँ हैं, ध्यान रखना, ये भारत के पूर्वी भाग में स्थित है। ठीक है, आप देख सकते हो ये है पटकाई ब्रूम, और ये बेसिकली जो है अपनी सीमा लगाती है असम से, मणिपुर से, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, इन सबसे बाउंड्री को शेयर करती है और ये अलग करती है म्यांमार को। तो ऑप्शन नंबर बी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, न्यू मूर द्वीप किन दो देशों के मध्य विवाद का कारण है? तो ये बेसिक आपका किस किस के बीच में विवाद का कारण है, तो इसमें आपको ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही <clears throat> हो जाएगा, भारत और बांग्लादेश। और ये बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में देखने के लिए मिलेगा, उसके मिड में न्यू मूर द्वीप। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, एशिया की सबसे लंबी नदी ये कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी एशिया की तो ये है यांगटीसी क्यांग, जो कि चाइना में है। विश्व की बात करें सबसे लंबी तो ये नाइल है, सबसे चौड़ी अमेज़न है और भारत की ये गंगा है। तो ये सभी फैक्ट भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है, ब्राज़ील किस महाद्वीप में स्थित है? तो ब्राज़ील ये स्थित है साउथ अमेरिका। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपके यहाँ पर सही हो जाएगा। और साउथ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी तो ये अकांक गोवा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, तस्मान सागर किसके मध्य अवस्थित है? तो तस्मान सागर की बात करें तो ये स्थित है न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? तो काला सागर की बात करें तो ये बेसिकली स्थित है किसके दक्षिण में? तो ये है आपका आ, तुर्की, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, सारगोसो समुद्र किस महासागर में स्थित है? तो सारगोसो की अगर हम बात करें तो ये बेसिकली स्थित है कहाँ पर? तो ये स्थित है आपका Atlantic Ocean, option number A. और सारगोसो की एक खासियत है कि ये एकमात्र ऐसा समुद्र है जिसमें कोई भी समुद्री तट नहीं है, तो ये भी ध्यान रखना है। तो ये थे आपके 50 क्वेश्चन रिलेटेड टू Geography. सभी क्वेश्चंस जो हैं प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और काफ़ी रिलेवेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। होपफुली वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अब आपसे मैं क्वेश्चन पूछती हूँ दो टेस्ट के, जिसके आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो पहला आपका प्रश्न है, क्षेत्रफल की नज़र से विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा ये कौन सा है? तो इसका आंसर आपको देना है। और दूसरा प्रश्न आपके लिए, पटकाई की पहाड़ियाँ ये भारत को किससे अलग करती हैं? तो दोनों का ही आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट आपको पता होते हैं तो प्लीज़ आई रिक्वेस्ट यू कि आप पूरा आंसर जो है वो कमेंट सेक्शन में लिखें, इससे आपका ही फ़ायदा है कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए चीज़ें याद रहेंगी। तो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही है। इसके अलावा पीडीएफ मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, हमारी 8 महीने की पीडीएफ है करंट अफेयर की, वो लॉन्च हो चुकी है हमारी वेबसाइट पर, जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. काफ़ी इंपॉर्टेंट वो पीडीएफ है, जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good day.